अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम Components of Children's Literature में पढ़ेंगे स्टाइल और Visual Literacy. सो हम ये देखेंगे कि स्टाइल क्या होता है किसी भी कहानी के अंदर और हम Visual Literacy को कैसे देख सकते हैं किसी भी कहानी के अंदर। सबसे पहले हम शुरू करते हैं स्टाइल क्या होता है। स्टाइल को आप कैसे फाइंड आउट करते हैं? यहाँ स्टाइल का मतलब है राइटिंग स्टाइल, कि जो राइटर लिख रहा है उसके लिखने का तरीक़ेकार क्या है। जब भी हम कोई कहानी पढ़ते हैं डेफिनेटली उस राइटर की आवाज़ हमारे दिमाग में गूंज रही होती है कि वो हमें ऐसे कहानी बता रहा है, या करेक्टर की हमें आवाज़ भी महसूस हो रही होती है। डेफिनेटली अगर वो कोई मर्द है तो आपको लगेगा कि आपको मर्द की आवाज़ आ रही है, अगर आ, वो कोई औरत का किरदार है तो आपको बिल्कुल ऐसे लगेगा कि वो औरत बोल रही है और आपको उसकी आवाज़ सुनाई दे रही है अपनी इमेजिनेशन में। सो, किस किस्म की आवाज़ है वो? आ, क्या वो पोलाइट है, क्या वो पोइटिक है, क्या वो आ, बहुत ही ज़्यादा रोमांटिक है, क्या वो बहुत ही ज़्यादा मोरल इन्फोर्स्ड है? सो, किस किस्म की वो आवाज़ है, हम उस आवाज़ को कहते हैं स्टाइल। तो जब कभी हम कोई कहानी पढ़ते हैं और वो कहानी हमें बड़ी ही कन्विंसिंग होती है तो हम फ़ौरन अपने दोस्त को जाके बताते हैं कि यार इस कहानी को पढ़ो, इसका स्टाइल ऑफ राइटिंग बहुत ही ज़बरदस्त है। सो ऑथर कैसे स्टाइल ऑफ राइटिंग को चूज़ करते हैं डिपेंडिंग अपॉन कि वो किस टॉपिक के ऊपर कहानी लिख रहे हैं। अब किसी तरीके से कोई ना कोई एलिमेंट्स मौजूद हैं जिसके थ्रू स्टाइल्स को इन्हेंस किया जाता है या स्टाइल्स को मैनिपुलेट किया जाता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जिससे ऑथर्स जो हैं स्टाइल को मैनिपुलेट करते हैं, इस्तेमाल करते हैं क्रिएटिवली, वो है वर्ड्स। सो वर्ड्स क्या होते हैं? ये एक स्पेसिफिक चॉइस है कि वो कौन से अल्फाज इस्तेमाल करना चाहते हैं। वो जो भी वर्ड्स यूज़ करते हैं, अच्छा ऑथर के जो वर्ड्स होते हैं they are vivid, they are lively, they are specific. और वो वर्ड्स एक्स्ट्रा डिटेलिंग नहीं बताते बल्कि वो आपके लिए कुछ इमेजिनेशन के अंदर छोड़ देते हैं। अगर उन वर्ड्स के थ्रू जजमेंट होने जा रही है तो वो जजमेंट एक्यूरेट होती है, लैंग्वेज बहुत ही परफेक्ट इस्तेमाल की जाती है और उसमें जो चॉइस ऑफ वर्ड्स होती हैं वो बहुत ही स्पेसिफिक होती हैं। ज़रूरी नहीं है कि बहुत ही फैंसी वर्ड इस्तेमाल किए जाएं, सादा वर्ड्स भी बहुत अच्छे इवेंट को बहुत अच्छे तरीके से बयान करने के लिए काफ़ी होते हैं। अगला एलिमेंट ऑफ स्टाइल आता है हमारे पास इमेजेस। अब इमेजेस क्या होते हैं? It's a literary term जिसको हम इमेजरी कहते हैं। इमेजरी के अंदर ऑथर्स हमारी सेंसेस को ट्रिगर करते हैं। वो कुछ ऐसे अल्फाज लिखते हैं कि हमारी पांच सेंसेस में से कोई एक सेंसेस जो होती हैं वो जाग जाती हैं। मिसाल के तौर पे कदमों की चाप की आवाज़ आना, हमें ऐसे लगता है जैसे हम सुन रहे हैं और हमारी हियरिंग जो है वो कदमों की चाप सुनना शुरू हो जाती है। या किसी खाने की खुशबू के बारे में बताना कि वो इस किस्म की खुशबू आ रही थी और हमें वैसी ही खुशबू महसूस होने लग जाती है और हमारी जो सूंघने की सेंस है वो एक्टिवेट हो जाती है। आप उससे इम्पॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग चीज़ आती है मेटाफोर्स, जो कि बहुत ही कॉमन एलिमेंट है स्टाइल को रेफ़र करने के लिए। मेटाफोर्स की आपको बहुत ही सिंपल एग्जांपल मिलती है उन कहानियों से जिसके अंदर हम पर्सोनिफिकेशन करते हैं, जहां हम जानवरों को इंसानों का कैरेक्टर दे देते हैं और हमारे पास हम उनको कहते हैं फॉबल्स कहते हैं। फॉबल्स के अंदर जानवर वही तमाम चीज़ें कर रहे होते हैं जो इंसान कर रहे हैं, वैसी ही बातें करते हैं, वैसे ही एहसास उनके होते हैं, जज्बात होते हैं जैसे इंसान एहसास और जज्बात रखते हैं, और वो रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, लेकिन मेटाफोरिकली रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, वो एक्चुअली इंसान नहीं होते। या दरख्त आपसे बातें कर रहे होते हैं या अपनी तकलीफ़ बयान कर रहे होते हैं, लेकिन वो तकलीफ़ दरख्त की तकलीफ़ नहीं होती, वो अब मेटाफोरिकली इस्तेमाल की जा रही होती है। अगला एलिमेंट हमारे पास आ जाता है स्टाइल का, वॉइस, टोन एंड मूड। इसको समझने के लिए ज़रूरी है कि आप ये सोचें कि अगर ये ऑथर खुद कहानी सुना रहा हो और ये कैरेक्टर बोल रहे हो तो इसकी किस किस्म की आवाज़ होगी, कितनी लाउड होगी, कितनी पोलाइट होगी, इसके टोन क्या होगी और उसका मूड क्या होगा। सो, आप जब इसको समझने लगते हैं कि अगर ऑथर इसको बयान कर रहा हो तो वो किस तरीके से उसका डायलॉग चेंज होगा, उसकी आवाज़ की वेरिएशन क्या होगी, ये एलिमेंट ये कहलाता है। आ, अगला एलिमेंट जो है वो सिर्फ उन कहानियों के अंदर आता है जिसके अंदर इलस्ट्रेशंस मौजूद हों। इसको हम कहते हैं इंटरटेक्सचुअलिटी। इंटरटेक्सचुअलिटी का मतलब ये है कि राइटर और इलस्ट्रेटर दोनों कॉम्प्लीमेंट करते हैं कहानी को। जहाँ राइटर कुछ एज छोड़ता है वहाँ इलस्ट्रेटर उसको कॉम्प्लीमेंट करता है या सपोर्ट करता है, और इलस्ट्रेटर ऐसे ही तरीके से तस्वीर बनाता है जिससे उस कहानी की इन्हेंसमेंट हो सके या वो कहानी और इंटरेस्टिंग तरीके से विजुअली रिप्रेजेंट हो सके। अब क्योंकि विजुअल का जिक्र आ गया तो अगला इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट हमारे पास है Visual Literacy, जिसको हम ऑलरेडी बहुत गो थ्रू कर चुके हैं। क्या है Visual Literacy? आपके कलर्स जो आ, उस पेजेस के ऊपर हैं, जिस रंगों का कहानी जो है गो थ्रू कर रही है, इलस्ट्रेशंस बनी हुई हैं, लाइंस कैसी हैं, फॉर्म्स कैसी हैं, किस किस्म की शेप्स हैं, आपका टाइटल पेज पे क्या तस्वीर बनी है, आपके एंड के पेज पे क्या तस्वीर बनी हुई है, और किस किस्म से पेज पे सेटिंग है इलस्ट्रेशन की और कहाँ पे टेक्स्ट मौजूद है। ये तमाम की तमाम चीज़ें जो हैं आपके Visual Literacy का हिस्सा हैं। अब Visual Literacy जो है वो एक इस किस्म की वोकेबलरी है जो बुनियादी तौर पे हमें नज़र आती है, पर हम उसे किसी और तरह रीड आउट करते हैं, हम वर्ड्स की तरह रीड आउट नहीं करते, वो अपने मैसेजेस कन्वे कर देती है रीडर को। और अच्छा इलस्ट्रेटर कहानी को इन्हेंस करता है, वर्ड्स को डोमिनेट करता है, डिस्क्राइब करता है, और बहुत सी चीज़ें जो हम कहानी पढ़ के नहीं समझ पाते वो सिर्फ कहानियों के इलस्ट्रेशंस देख के समझ आते हैं। कई इंटरेस्टिंग किस्म की कहानियाँ ऐसी भी होती हैं जिसके अंदर इलस्ट्रेशन वो नहीं बता रही होती जो आपका डायलॉग चल रहा होता है या आपका प्लॉट चल रहा होता है, वो उसको थोड़ा हट के बताती हैं ताकि आप उन इलस्ट्रेशंस को भी देखें और आप डिफरेंट व्यूज़ को अंडरस्टैंड कर सकें।